हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और ख़ुश होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी चिकन मखनी की रेसिपी। आज हम बनाएंगे चिकन मखनी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। खड़ी धनिया, काली मिर्च, ज़ीरा और सूखी मिर्ची को अच्छी तरह से अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट करने के बाद हम इसको मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर टू टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। और फिर ओनियन का पेस्ट ऐड कर देंगे। ये चिकन की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। और फिर हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन नहीं लिया है, जो सिंपल चिकन हम लेते हैं मैंने वही लिया है। और फिर हम इसके अंदर जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे अच्छे से। फिर हम इसको ढक के चिकन को पकने के लिए रख देंगे। जब चिकन का कलर पूरा वाइट हो जाएगा तब हम इसको खोल लेंगे और इसको एक और एक बार चला लेंगे। और फिर जो हमने मसाले को ड्राई रोस्ट किया था और उसको ग्राइंड कर लिया था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको वो मसाले को एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे चिकन में। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। फिर हम इसको ढक के और अच्छे से पकने के लिए रख देंगे। अभी हम इसके अंदर काजू का पेस्ट ऐड कर देंगे। और फिर दही ऐड कर देंगे और उसको अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे। फिर हम इसके अंदर वन टेबलस्पून गरम मसाला ऐड कर देंगे।
और फिर हम इसके अंदर फ्रेश क्रीम ऐड कर देंगे। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम अवेलेबल नहीं है तो आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं। और फिर हम इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे। अभी हम इसके अंदर कसूरी मेथी भी ऐड कर देंगे। अभी जो है हमारी ग्रेवी वो बनके एकदम रेडी हो गई है। अभी हम इसके अंदर तड़का डालेंगे। उसके लिए हम एक पैन ले लेंगे, उसके अंदर बटर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने अदरक को इस तरह से कट करके ऐड कर दिया है। शिमला मिर्ची ऐड कर देंगे। शिमला मिर्ची को हम रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। और फिर अभी हम इसको हमारे ग्रेवी के अंदर ऐड कर देंगे। ये प्रोसेस करने से ग्रेवी में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप लोग भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और उसमें ये प्रोसेस ज़रूर ट्राई करना। सो या गाइस, अभी हमारी चिकन मखनी बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसको सर्व कर देंगे। आप इसको तंदूरी रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। आप लोगों को मेरी ये चिकन मखनी की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आप लोगों को ये पसंद आई हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करना। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरी ये वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो। Thank you for watching guys. अल्लाह हाफिज़। Subscribe to my YouTube channel.